स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों म्यूचुअल फंड प्लान के अंदर जब सारे ही फंड का रिटर्न ऑल टाइम हाई के आसपास हो और मार्केट भी बुलिश मूवमेंट पर हो और सभी इंडेक्स का भी रिटर्न ऑल टाइम हाई के आसपास हो, तो क्या हमें म्यूचुअल फंड्स के अंदर लमसम पैसे को निवेश करना चाहिए या फिर हमें वेट करना चाहिए एक करेक्शन का? अगर आप आज म्यूचुअल फंड्स के अंदर पैसे को निवेश करना चाहते हैं और आप सारे ही फंड्स का रिटर्न देखकर ये सोच रहे हैं कि आप करेक्शन का वेट करें और जब करेक्शन आए तब पैसे को निवेश करें, तो क्या आपके लिए सही है या फिर अभी आपको पैसे को निवेश कर देना चाहिए? दोस्तों म्यूचुअल फंड प्लान के अंदर जब भी आप पैसे को निवेश करना चाहते हैं तो आपको अलग-अलग ऑप्शन मिल जाते हैं, यानी कि ऐसे ऑप्शन जहां पर अगर मार्केट ऑल टाइम हाई के आसपास है तब आप पैसे को निवेश कर सकते हैं, या फिर अगर मार्केट में कोई करेक्शन आता है तो उस वक्त भी इन प्लान के अंदर आपको कोई ज़्यादा बड़ा करेक्शन देखने के लिए नहीं मिलेगा। यहाँ से आप एग्जिट भी कर सकते हैं और एक बड़ा करेक्शन अगर हो जाता है मार्केट के अंदर तो फिर आपके पास यहाँ पर ये मौका होगा कि यहाँ से आप पैसे को निकाल कर दूसरे फंड में पैसे को निवेश कर सकते हैं, जहाँ से आपको शॉर्ट टाइम में भी एक अच्छा प्रॉफिट मिल सकता है। तो दोस्तों इसके लिए आपको कौन से प्लानों का चुनाव करना चाहिए, क्योंकि म्यूचुअल फंड्स के अंदर हम निवेश तो कर देते हैं लेकिन सही तरह से और सही प्लान में और सही जगह अगर पैसे निवेश नहीं कर पाते हैं तो आप लॉस भी ले सकते हैं। वैसे तो म्यूचुअल फंड प्लान के अंदर पिछले 10 साल से लगातार आपको रिटर्न काफ़ी बेहतर मिला है, लेकिन अभी मार्केट ऑल टाइम हाई के आसपास होने के बाद सारे फंड्स का रिटर्न भी अपने ऑल टाइम हाई पर है। तो यहाँ पर आप ऐसे फंड के अंदर पैसे को निवेश कर सकते हैं जिसमें अगर कोई बड़ा करेक्शन आता है मार्केट में तब भी आपको कोई ज़्यादा बड़ा लॉस ना हो, बल्कि यहाँ पर आप अपने पैसे को भी एग्जिट कर पाएं। लेकिन दोस्तों अगर आपका टारगेट है म्यूचुअल फंड्स के अंदर 1 लाख रुपए निवेश करने का और इसी से आप एक बड़ा फंड बनाना चाहते हैं, तो आज हम आपके लिए एक सबसे धाकड़ फंड लेकर आए हैं जिसके अंदर इस 1 लाख से आप 3 करोड़ रुपए तक फंड बना सकते हैं। म्यूचुअल फंड्स में वैसे तो आपको 4,500 से ज़्यादा प्लान मिल जाते हैं, लेकिन अगर आप सही प्लान पिक करते हैं तभी आप अपने पैसे को बढ़ा सकते हैं। और दोस्तों आज हम जिस प्लान की बात करने वाले हैं यह है Canara Robeco emerging equity fund direct plan growth. दोस्तों ये लार्ज कैप और मिड कैप कैटेगरी का प्लान है, यानी कि इसका पोर्टफोलियो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और जितनी भी कंपनी है पोर्टफोलियो में उसमें ज़्यादातर टॉप होल्डिंग में लार्ज कैप कंपनी है और यहाँ पर कुछ पैसा मिड कैप सेक्टर के अंदर भी डाला गया है, जिससे लगातार इस फंड ने रिटर्न काफ़ी बेहतर दिया है। अगर हम फंड के ऑल टाइम एनुअलाइज रिटर्न की बात करें तो ये 22.11% है, जबकि लास्ट 5 ईयर में फंड ने 22%, लास्ट 3 ईयर में 20%, लास्ट 1 ईयर में 42%, लास्ट 6 मंथ में 23% और लास्ट 1 मंथ में फंड ने 11.5% से ज़्यादा रिटर्न दिया है। लेकिन अगर आप इस प्लान में निवेश करते हैं, यहाँ पर आपको 21% का ही रिटर्न मिल जाता है और आपका टारगेट अगर 1 लाख रुपए निवेश करने का है और इसे आप 6 साल के लिए निवेश करते हैं तो दोस्तों इससे आप 2,13,000 रुपये रिटर्न के साथ कुल 3,13,000 रुपये का फंड बना सकते हैं। लेकिन अगर आप इसे पैसे को निवेश करते हैं 12 साल के लिए तो यहाँ पर 1 लाख रुपए का निवेश करके 12 साल में आप 9,84,000 रुपये का फंड बनाएंगे, इसमें 8,84,000 का रिटर्न होगा। लेकिन अगर आप निवेश करते हैं यहाँ पर 18 साल के लिए तो दोस्तों 1 लाख रुपए का निवेश करके 18 साल में आप 30,91,000 रुपये तक फंड बना सकते हैं, इसमें 29,91,000 का रिटर्न होगा। और अगर आप 24 साल तक पैसे को निवेश करते हैं तो दोस्तों इससे आप 97 लाख रुपए तक फंड बनाएंगे, इसमें 96 लाख रुपए रिटर्न आपको मिल सकता है। लेकिन अगर आप लॉन्ग टाइम यानी कि 30 साल तक इस 1 लाख रुपए को निवेश करते हैं तो दोस्तों इससे आप तीन करोड़ चार लाख अड़तालीस हजार एक सौ चौंसठ रुपए का फंड बना सकते हैं, इसमें 3 करोड़ 3 लाख रुपए का रिटर्न आपको मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों किसी भी म्यूचुअल फंड प्लान के अंदर फंड की होल्डिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि यहाँ पर आपको ये पता चल पाता है कि फंड का होल्डिंग कैसा है और पोर्टफोलियो के अंदर आपको एक अच्छी ग्रोथ मिल सकती है या फिर नहीं। अगर हम इस फंड की पोर्टफोलियो की बात करें तो यहाँ पर कुल मिलाकर 73 कंपनी शामिल हैं पोर्टफोलियो में। और इसमें अगर हम टॉप होल्डिंग की बात करें इसमें लार्ज कैप कंपनी ज़्यादातर शामिल हैं, जिसमें ICICI bank, Bharat electronics, Uno Minda, यानी कि यहाँ पर दोस्तों एक से एक दिग्गज कंपनी है। मिड कैप सेक्टर की बात करें तो आपको टीवीएस मोटर, केपीआईटी टेक्नोलॉजी और द इंडियन होटल कंपनी मिल जाती है, जिससे पोर्टफोलियो काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो जाता है। और दोस्तों इन कंपनीज ने जितनी भी हैं ये, अगर हम लॉन्ग टाइम रिटर्न की बात करें तो काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया है और इन सभी कंपनियों के अंदर पोटेंशियल ग्रोथ भी ज़्यादा है। तो अगर आप पैसा निवेश करते हैं इस म्यूचुअल फंड प्लान के अंदर तो आपको भी एक अच्छी ग्रोथ मिल सकती है। अब दोस्तों यहाँ पर फंड के एनएवी का प्राइस अभी 274 रुपीज़ है, फंड की रेटिंग 2 है, जबकि इक्कीस हज़ार सात सौ छियानवे करोड़ रुपए फंड का यूएम है और फंड में आप लमसम में 5,000 रुपये तक निवेश कर सकते हैं। फंड के अंदर अगर हम इक्विटी सेक्टर लोकेशन की भी बात कर लें तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा पैसा अदर सेक्टर के स्टॉक में निवेश किया गया है 22%। इसके अलावा फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर 20%, ऑटोमोबाइल सेक्टर के अंदर 16% और सर्विसेज में 14%। यानी कि दोस्तों पोर्टफोलियो काफ़ी अच्छे से डिवर्सिफाई किया गया है, जिसकी वजह से लगातार इस फंड ने रिटर्न काफ़ी अच्छा दिया है। और दोस्तों फंड का बीटा सिर्फ 0.88 है, यानी एक से काफ़ी कम, और फंड के अंदर रिस्क भी काफ़ी कम है। जबकि अगर हम फंड के अंदर एक्सपेंस रेशियो की बात करते हैं यानी खर्चे की, तो यह है 0.56% का और फंड के अंदर एग्जिट लोड है 1%। अगर आप एक साल से पहले पैसे को निकालते हैं तब। और दोस्तों म्यूचुअल फंड्स के अंदर एलटीसीजी टैक्स आपको देना होता है 10% अगर आपको 1 लाख से ज़्यादा प्रॉफिट एक साल में हो जाता है तब। और दोस्तों इस फंड को मैनेज करें श्री दत्ता 2019 से और अमित 2023 से। Canara Robeco mutual fund house दोस्तों देश का दिग्गज फंड हाउस है ये। इसके बाद टोटल यूएम भी 1 लाख करोड़ रुपए के आसपास है। फंड हाउस की रैंक टोटल एसेट के हिसाब से 18 नंबर पर है और उन्नीस सौ सतासी में ये फंड हाउस स्टार्ट हुआ था। तो दोस्तों म्यूचुअल फंड प्लान के अंदर होता यह है कि जब ऑल टाइम फंड के आसपास रिटर्न होता है तो यहाँ पर आप लार्ज कैप प्लान के अंदर पैसे को निवेश कर सकते हैं। तो दोस्तों यही वजह है कि अगर हम लार्ज कैप फंड के अंदर पैसे को निवेश करते हैं तो यहाँ पर अगर कोई बड़ा करेक्शन आता है तो हमारे पैसे पर ज़्यादा लॉस नहीं होता है, बल्कि यहाँ पर हम अपने पैसे को एग्जिट कर सकते हैं और एक बड़ा करेक्शन आता है तो उसके बाद हम किसी ऐसे फंड में पैसे को निवेश कर सकते हैं जिसमें अच्छी ग्रोथ हो और आपको एक अच्छा प्रॉफिट भी मिल जाए। दोस्तों यही वजह है कि म्यूचुअल फंड्स में जब रिटर्न ऑल टाइम हाई के आसपास हो तो लार्ज कैप फंड हमारे लिए ज़्यादा बेहतर रह सकते हैं। म्यूचुअल फंड्स में आपको शॉर्ट टर्म में करेक्शन मिल सकता है, लेकिन अगर आपका टारगेट लॉन्ग टाइम पैसे निवेश करने का है तभी आप एक बड़ा फंड बना सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई क्वेश्चन होता है तो आप हमें ज़रूर बताइए। अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।